Welcome to Genius Mentors. Hello बच्चों, कैसे हैं आप सभी? क्लास सिक्स की आपकी हिस्ट्री की जो बुक है आवर पास्ट वन, इसके चैप्टर वन को हमने कंप्लीट किया, इसके थ्योरी पार्ट को कंप्लीट किया। आज हम इसकी एक्सरसाइजेज पे एक्सरसाइजेज को सॉल्व करेंगे, इसके क्वेश्चन आंसर्स को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। चलो, ये हमारा लेक्चर नंबर सिक्स हो जाएगा, हमारे चैप्टर वन का लेक्चर नंबर सिक्स। तो इसके क्वेश्चन आंसर्स करेंगे। हमने क्या क्या पढ़ा उसी बेसिस पे सारा है, उससे बाहर कुछ नहीं है। तो जिन्होंने सारे लेक्चर्स देखे हैं वो तो बड़ी आसानी से इसको आंसर कर पाएंगे। चलो शुरुआत करते हैं हमारे इसकी, लेकिन उससे पहले आपको कुछ काम करना है। क्या करना है? बिल्कुल ये बुक आपको ओपन करनी है। कौन सी आपकी हिस्ट्री की बुक है, आवर पास्ट वन, और ये आपकी हिस्ट्री की बुक और इसका पहला चैप्टर जिसका नाम है what where how and when, ये आपको ओपन करना है और इसके क्वेश्चन आंसर्स वाला पेज ओपन कर लीजिए और उसमें एक एक क्वेश्चन को हम करते चलेंगे। इसके साथ साथ एक कॉपी, एक पेन, एक पेंसिल आप ले लीजिए ताकि आप साथ साथ आंसर्स लिखते चलें और चीजों को धीरे धीरे सीखते चलें। चलो पहला क्वेश्चन हम देखते हैं, मैच द फॉलोइंग। चलो मैच करते हैं, क्या आप में से इसको कोई कर पाएगा? चलो ट्राई करते हैं। सबसे पहले नर्मदा वैली, इधर छोड़ दो और उसको बताने की कोशिश करो। नर्मदा वैली में क्या हुआ था जल्दी बताओ। नर्मदा वैली में सबसे पहले लोगों ने बसना शुरू किया, वहां के लोग हंटर गैदरर होते थे, ये सारी चीजें की। क्या इसमें से कोई ऐसा मैच कर रहा है? तो हमें पता लगेगा कि एक हंटिंग एंड गैदरिंग हमें दिखाई दे रहा है और यहाँ के लोग ऐसे होते थे, तो इसको इससे मैच कर दो हंटिंग एंड गैदरिंग से। मगध, मगध क्या था? एक बहुत बड़ा एम्पायर बना था। कहां पे? गंगा नदी के किनारे। हमने पढ़ा था सबसे बड़ा एम्पायर सबसे पहले कौन सा बना? मगध हमने देखा था। तो मगध क्या था? बहुत बड़ा एम्पायर बना था। तो इसका अगर कहीं पे देखें तो फर्स्ट बिग किंगडम हमें दिख जाता है यहाँ पे, ये इसका आंसर हो गया। गैरो हिल्स में क्या हुआ? विंध्या हिल्स और गैरो हिल्स हमने पढ़ा था, इन दोनों में क्या हुआ था? एग्रीकल्चर डेवलप हुआ था, एग्रीकल्चर डेवलप हुआ था। तो अर्ली एग्रीकल्चर को अगर हम देखें तो अर्ली एग्रीकल्चर हमें गैरो हिल्स में, विंध्या हिल्स में और सुलेमान और किरथार रेंजेस में दिखाई देता है। ये सब हमने जानने की कोशिश की। चलो इंडस एंड इट्स ट्रिब्यूटरीज, इनमें क्या हुआ? इंडस नदी के किनारे पहले शहर बसे थे। अगर हमने ध्यान दिया हो तो इंडस नदी के किनारे सबसे शुरुआत में शहर जो बसे वो इंडस नदी और उसके ट्रिब्यूटरीज के किनारे बसे थे। तो इसका आंसर हो जाएगा the first cities. Then Ganga valley, यहां पे ये कितने दिन पहले? तो अराउंड 4700 इयर्स एगो, अगर आपको याद हो तो इतना हमने देखा था, है ना, 4700 इयर्स एगो। लिखते चलना जो भी एक्स्ट्रा चीजें हैं। देन उसके बाद गंगा वैली, तो गंगा वैली में क्या हुआ था? यहाँ पे भी सिटीज का डेवलप डेवलपमेंट हुआ, लेकिन ढाई हजार साल पहले। तो ये सारे इसके आंसर्स थे, इसमें तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं थी। और आपने इन सब के आंसर्स नोट कर लिए होंगे, जो भी एडिशनल पॉइंट लिखे वो आपने लिख लिए होंगे, जो भी एडिशनल पॉइंट मैंने बताए। चलो अगला है list one major difference between manuscript and inscription.
मैन्युस्क्रिप्ट और इंस्क्रिप्शन में एक बड़ा डिफरेंस बताना है, बताइए क्या होता है। मैन्युस्क्रिप्ट क्या होती है? वो चीजें जो हाथ से लिखी गई हैं। पुराने टाइम पे बहुत सारी चीजें हाथ से लिखते थे, जैसे पत्तों पे लिखते थे, पेड़ की छाल पे लिखते थे, तो उसको हम बोलते हैं मैन्युस्क्रिप्ट, जो हाथ से लिखी गई है। मैन्युस्क्रिप्ट मतलब हाथ से लिखी गई चीजें, और इंस्क्रिप्शन मतलब जो हार्ड सरफेस पे एनग्रेव कराई गई हैं, गुदवाई गई हैं, खुदवाई गई हैं, उनको हम बोलते हैं इंस्क्रिप्शन। तो ये अंतर है इनमें, और यही हमने लिखना था, लिख दिया। The major difference between the major difference between manuscript and inscription is as follows. क्या क्या है मैन्युस्क्रिप्ट में हम देखेंगे, they are hand written records, they are hand written records of the past that were usually written on, किस पे? रिटन ऑन पाम लीव्स या फिर बार्क्स ऑफ ट्री, ट्री की छाल पे या फिर पाम लीव्स पे ये लिखे जाते थे। ठीक है, चलो उसके बाद भी हम देख लेते हैं इंस्क्रिप्शन क्या है। These are writings engraved और inscribed on land, on hard surfaces like stone और मेटल। हार्ड सरफेसेस पे लिखवाई गई, खुदवाई गई जो राइटिंग्स हैं उसको हम इंस्क्रिप्शन बोलते हैं, है ना। तो ये भी आसान हो गया, ये भी बड़ा आसान था आपके लिए। चलो आगे देखने की कोशिश करते हैं अगले क्वेश्चन को। Return to Rashida's question, can you think of some answers to it. Rashida का जब हमने चैप्टर शुरू किया था, याद है, चैप्टर शुरू करते ही रशीदा ने एक क्वेश्चन पूछा था। क्या पूछा था? रशीदा ने क्वेश्चन पूछा था, how could anyone know what had happened so many years ago, कि कैसे किसी को पता लग सकता है कि इतने सौ, इतने सौ साल पहले, इतने हजार साल पहले उससे उस, उस टाइम पे क्या हो रहा है, उस चीज का हम कैसे पता लगा सकते हैं। तो उस चीज का कैसे पता लगा सकते हैं? हमने इस चैप्टर में पढ़ा कि हम मैन्युस्क्रिप्ट को और इंस्क्रिप्शन को पढ़ के पता लगा सकते हैं। हम बहुत सारी चीजें जो उस टाइम पे रह जाती हैं, रिमेन्स ऑफ पास्ट, जैसे उस टाइम की हड्डियां मिल जाएं, टूल्स मिल जाएं, वेपन मिल जाएं, कॉइन मिल जाएं, या फिर रिमेन्स ऑफ बिल्डिंग मिल जाएं, या फिर रिमेन्स ऑफ बिल्डिंग यानी पुरानी बिल्डिंगों के खंडर मिल जाएं, वहां से भी हम पता लगा सकते हैं कहां रहते थे, है ना। तो ये सारी चीजें से पता लग जाएगा। और उसके अलावा by trying to read and understand the book written in the past, जो पास्ट में जो बुक्स लिखी गई हैं उनको पढ़ के भी हम पता लगा सकते हैं कि उस टाइम पे क्या होता होगा। ठीक है, तो ये बहुत सारे तरीके हैं जो हमने इसमें जाने कि इन तरीकों से इसको किया जा सकता है। अब अगले क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं और देखते हैं इसका आंसर क्या है। चलो अब देखें, make a list of the all the objects that are archaeologist that archaeologist may find. तो कुछ लिस्ट बनानी है जो चीजें आर्कियोलॉजिस्ट ढूंढते हैं और उन्हें मिलते हैं। तो वो क्या क्या हो सकते हैं? बहुत सारी चीजें हमने देखी। हमने देखी कि रिमेन्स ऑफ बिल्डिंग, बिल्डिंग के बचे हुए खंडर आप उनको मिल जाते हैं, पेंटिंग्स मिल जाती हैं, स्कल्पचर मिलते हैं, टूल्स मिल जाते हैं, वेपन मिल जाते हैं, pot, pen, ornament, bones of animal, coins, बहुत सारी चीजें उन्हें मिल जाती हैं जिन्हें वो स्टडी करते हैं। यही सब पढ़े थे हमने, बिल्कुल। अब उसके आगे पूछ रहा है which of these could be made of stone. इनमें से स्टोन की क्या क्या चीज बनी हो सकती है? भाई बिल्डिंग बन, बनी हो सकती है स्टोन की, ये अगर हम देखें मूर्तियां, मूर्तियां स्टोन की बनी हो सकती हैं। टूल्स यानी कि औजार अगर हम देखें, ये भी ये भी पत्थर के बने हो सकते हैं, स्टोन के। वेपन भी स्टोन के बने हो सकते हैं और कई जगह तो ऑर्नामेंट्स भी हमें स्टोन के दिखाई दे सकते हैं। तो ये सारी चीजें हमें स्टोन की मिल सकती हैं इनमें से। ठीक है, चलो आगे चलते हैं। What do you think ordinary men and women did not generally keep records of what they did? आप ऐसा क्यों लिखा इसमें, या फिर आप ऐसा क्यों सोचते हैं कि जो आम तौर पे जो आम लोग थे वो जो भी करते थे उसका रिकॉर्ड नहीं रखते थे? क्यों नहीं रखते थे? तो ऑलरेडी पढ़ाया, ऑलरेडी बताया कि उस टाइम पे उस टाइम पे जो लोग थे वो पढ़े लिखे नहीं होते थे, और पढ़े लिखे नहीं होने के कारण वो अपना रिकॉर्ड रखते कैसे, कैसे कहीं पे लिखते। साथ ही उनके पास इतने पैसे नहीं होते थे कि किसी को वो अपने बारे में लिखवाने के लिए रख लें, तो इतने पैसे भी नहीं होते थे, इसीलिए उनका रिकॉर्ड कोई रख नहीं पाता था, लिखना बड़ा मुश्किल होता था। इंस्क्रिप्शन लिखवाना बहुत मुश्किल काम था, ये इतना आसान नहीं था जो आम लोगों के द्वारा किया जाए, इस वजह से उनका कोई रिकॉर्ड लिखा नहीं गया। तो in the past record were maintained by, पुराने टाइम पे जो रिकॉर्ड था वो मेंटेन कैसे किया जाते थे? बाय इंस्क्राइबिंग ऑन स्टोन और राइटिंग ऑन पाम लीफ, यानी कि बाय इंस्क्रिप्शन या मैन्युस्क्रिप्ट, दो ही तरीके देखे रिकॉर्ड रखने के, इंस्क्रिप्शन हो गया और मैन्युस्क्रिप्ट हो गया, ये दोनों थे ना तरीके, बिल्कुल सही है। इंस्क्रिप्शन और मैन्युस्क्रिप्ट है, इन दो तरीकों से रिकॉर्ड किया जा सकता है। Which were not an easy task, जो कि इजी नहीं थे। That could be carried out by ordinary man and women, जो कि एक आ, हम कहें कि आ, आम इंसान के द्वारा किया जा सके, इतना इजी टास्क वो नहीं था। तो इसीलिए ये लोग अपना रिकॉर्ड नहीं रख पाते थे, ना तो खुद पढ़े लिखे होते थे, ना किसी ऐसे पढ़े लिखे को रख सकते थे जो कि इनके लिए ये काम कर सके, तो इसलिए मुश्किल होता था और इसको ये काम नहीं कर पाते थे। कोई बात नहीं, अगला देखते हैं। Describe at least two ways, कम से कम दो तरीके बताने हैं, in which you you think the lives of kings would have been different from those of farmers. कोई भी दो ऐसी चीजें बताइए जिसमें आपको लगता है कि जो फार्मर्स की लाइफ है या राजा रानी की जो लाइफ है, राजा और रानी जो होते थे उनकी लाइफ और फार्मर्स की लाइफ में क्या डिफरेंस होता था, तो आप क्या सोच सकते हैं? हमने तो बहुत सारी मूवीज में भी देखा और बहुत सारे नाटकों में भी देखा, राजा तो एकदम राजगद्दी पे बैठेगा, राज करता था, उसके पास खूब सारा पैसा होता था, मजे करता था, लड़ाइयां लड़ता था। और फार्मर क्या करता था? फार्मर तो एक छोटे से घर में रहेगा और वहीं पे जो अपनी जिंदगी गुजार देगा, कोई लड़ाइयां से उसे कोई मतलब नहीं है, अपनी खेती बाड़ी करता था और पेट भरता था, है ना। ये दो अंतर थे और यही इसी तरह के अंतर हमने लिख दिए कि lives of king kings would have been different from the those of farmer in following ways, कि इन तरीकों से इनकी लाइफ अलग हो सकती है। पहला, king lived in palaces, king जो है महलों में रहता था और फार्मर के पास ऐसा कुछ अपॉर्चुनिटी होती नहीं थी कि वो महलों में रह सके। अगला है king fought battle for protecting his kingdom, राजा जो है अपने राज्य को बचाने के लिए लड़ाइयां लड़ता था, लेकिन फार्मर क्या करता था? फार्मर ग्रो क्रॉप्स, फार्मर फसल उगाता था।
है ना। तो ये सारी चीजें हमें पता होनी चाहिए, इनका डिफरेंस है बेसिकली। चलो अगला भी देख लेते हैं। Find the word craft person on page 1। Page 1 पे कहीं पे क्राफ्ट पर्सन का आप ढूंढिए। List at least 5 different crafts that you know about today. और आज के टाइम के कम से कम 5 क्राफ्ट आपको बताने हैं जो आपको दिखाई देते हैं। Are the craft person man, women, both man and women, ये बताना आपको। तो 5 क्राफ्ट बताने आपको कि 5 कोई भी शिल्प आपको बताने, ठीक है। कुछ भी बता दो कि जैसे, अ, बाहर आपको कुछ भी दिख जाए, अ, पिलर दिख जाए या फिर घड़ी दिख जाए, दीवार दिख जाए, कुछ भी चीजें बता दो। अब वो किसके द्वारा बनाई जाती है, किसके द्वारा बनाई जाएंगी? तो बहुत सारे लोगों से बनाने के लिए म्यूजिशियन भी हो सकते हैं, आर्किटेक्ट भी हो सकते हैं, इंडस्ट्रियलिस्ट भी हो सकते हैं, आर्टिस्ट भी हो सकते हैं, साइंटिस्ट भी हो सकते हैं, राइटर भी हो सकते हैं, और इनमें से सारे ही मैन और वुमेन दोनों हो सकते हैं। ऐसा नहीं है कि ऐसा कोई भी काम हो जो सिर्फ मैन कर सके या सिर्फ वुमेन कर सके, ये सारे ऐसे काम हैं जो दोनों के द्वारा किए जा सकते हैं, है ना। चलो आगे देखते हैं। What were the subjects on which books were written in the past? Past में बुक्स किस किस सब्जेक्ट पर लिखी जाती थी, किन किन चीजों पे लिखी जाती थी? तो किन किन चीजों पे थी? हमने देखा कि राजाओं की जिंदगी के बारे में होती थी, जो वो लड़ाइयां लड़ते थे उनके बारे में होती थी, मेडिसिन के बारे में होती थी, उपचार के बारे में उसमें लिखा जाता था, साइंस के ऊपर बुक्स होती थी, रिलीजियस बिलीफ और प्रैक्टिसेस के ऊपर होती थी बुक, एपिक्स होते थे, एपिक्स, ठीक है, देन एपिक्स होता है महाकाव्य जिसे हम कहते हैं, ये होते थे जैसे रामायण और महाभारत है, लिखे गए ना बहुत पुराने टाइम पे, तो ये सब होते थे। और अगर हम देखें तो पोएम्स लिखी जाती थी बुक्स में, नाटक होते थे, तो इन सब चीजों के ऊपर बुक्स लिखी जाती थी पुराने टाइम पे। अब है which of these would you like to read, आप इनमें से क्या पढ़ना पसंद करेंगे? भाई मैं तो इसमें से पोएम्स पढ़ूंगा, नाटक पढ़ूंगा जो उन्होंने लिखे थे, एपिक्स पढ़ूंगा यानी कि रामायण महाभारत ऐसी चीजों को पढ़ूंगा, है ना। तो आप क्या-क्या पढ़ेंगे तो आप भी बता दीजिए इनमें से आप क्या-क्या पढ़ना पसंद करेंगे। क्या कोई साइंस पढ़ना पसंद करेगा या मेडिसिन, वो आपकी इच्छा के ऊपर है। तो जो जो आप पढ़ना चाहें वो आप यहाँ लिख सकते हैं, I would like to read, और जो भी चीजें आप बता सकते हैं। चलो ये हमारे क्वेश्चंस थे हमारे इस चैप्टर के। बताओ कितने आसान आसान क्वेश्चन पूछते हैं ना, बहुत सारे आसान आसान क्वेश्चंस थे और हमने इजीली किए। हमने चैप्टर भी बहुत अच्छे से समझा और इस चैप्टर का मीनिंग क्या है, ये ऐसे क्यों लिखा गया है, ये भी हमने समझने की कोशिश की। ऐसे ही हम पूरी हिस्ट्री को बहुत ही आसानी से कवर करने वाले हैं और चीजें आपको बहुत अच्छे से समझ में आने वाली हैं। तो आपको मेरे साथ जुड़े रहना है और इस पूरे सब्जेक्ट को बहुत ही आसानी से, बहुत ही अच्छे तरीके से हम करते चलेंगे, समझते चलेंगे, याद करते चलेंगे। ठीक है बच्चों, चलो आज की क्लास यहीं खत्म करते हैं। अगली क्लास में फिर से मिलेंगे नए चैप्टर के साथ और अगली नई क्लास में। ठीक है, thank you, bye bye, take care.